हाय गाइस, आज के क्विज में आपको करेक्ट वर्ड चूज करना है जो मैंने ब्लैंक्स के लिए दिए हुए हैं। जैसे हर सेंटेंस में टू ब्लैंक्स हैं और टू ही यहाँ पर वर्ड्स दिए हुए हैं, तो आपने इनको चूज करना है कि टू में से कौन सा आएगा। टू में से दोनों ब्लैंक्स में अलग-अलग भी आ सकते हैं, मतलब इसमें से एक एक में एक एक में भी आ सकता है, या फिर एक ही वर्ड दोनों में भी आ सकता है। तो ये आपको देखना है कि कौन सा करेक्ट वर्ड है हर ब्लैंक के लिए, ठीक है। तो choose the correct word to fill in each blank. क्या मतलब है इसका कि चूज करो correct word to fill in each blank. Each blank मतलब हर ब्लैंक को फिल करने के लिए करेक्ट वर्ड चूज करो। तो मैं आपको दे रही हूँ फाइव सेंटेंसेस और हो जाएंगी टेन ब्लैंक्स। आपको मैं सजेस्ट करूंगी कि आप वीडियो को पॉज कर लेना और ये वाले आंसर्स जो है अपनी नोटबुक में लिख लेना, ताकि जब मैं आंसर्स बताऊं तो आपको पता चल जाए कि आपने ठीक से किया या नहीं, और तब मैं आपको समझाऊंगी भी, जहां पर भी गलती होगी आपकी, आपको समझ भी आ जाएगा फिर, ठीक है। नहीं तो ये वाला क्विज करने का कोई फायदा नहीं होगा। चलो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है I have a car, this is dash car, this car is dash, ठीक है, और ब्रैकेट में है mine and my. Second blank है Mohit has a parrot, this is dash parrot, full stop, this parrot is dash. मतलब दो ब्लैंक्स है ना, तो दो वर्ड्स इसमें आएंगे, आपने देखना है कि कौन कौन से आने हैं इनमें से। Sara has a doll, this is dash doll, this doll is dash, her and hers दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है they have a big house, this is dash house, this house is dash, theirs and their. Next है fifth one, you have a ball, this is dash ball, this ball is dash. और इसमें क्या है ब्लैंक, ब्लैंक्स में फिल करने के लिए two words, your and yours. तो वीडियो को पॉज कर लीजिए और अपने आंसर्स जो है वो नोट कर लीजिए, और अभी मैं बताने जा रही हूँ आपको इनके आंसर्स। ये देखिए इनके आंसर्स। जस्ट सेक, मेरे को थोड़ा सा इसको फोकस करने दीजिए, ठीक है, ठीक है। तो इनके आंसर्स में देखो क्या है, I have a car, this is my car. क्या मतलब आई हैव ए कार मतलब मेरे पास एक कार है, मतलब आई, मेरे ये तीनों को ना बोलने का मतलब एक ही है, लेकिन इनको तीन तरह से बोला जा सकता है। जैसे आई हैव ए कार, मेरे पास एक कार है। दिस इज माई कार मतलब ये मेरी कार है। दिस कार इज माइन, ये भी, इसका भी यही मतलब है कि ये मेरी कार है, ठीक है। तो दिस इज माई कार, यहाँ माइन लगाएंगे तो रॉन्ग हो जाएगा, यहाँ माई लगाएंगे तो रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए this is my car, this car is mine.
Mohit has a parrot, this is his parrot. Mohit के पास एक पैरट है, ये उसका पैरट है। This parrot is his. यहाँ पर भी हिज आएगा और यहाँ पर भी हिज आएगा, हिम नहीं आएगा दोनों ब्लैंक्स में कहीं भी, ठीक है। नेक्स्ट है सारा हैज अ डॉल। ये भी मैं बताऊंगी आपको एंड में कि क्यों नहीं आएगा यहाँ पर हिम, ठीक है। मतलब दूसरा ये हिज ही क्यों आया और तरह से क्यों नहीं आ सकता था। सारा हैज अ डॉल, सारा के पास एक डॉल है। This is her doll, ये उसकी डॉल है। This doll is hers, ये उसकी डॉल है, ठीक है। तो two ways of saying one thing कि ये उसकी डॉल है, ये कहने के दो तरीके हैं, दिस इज हर डॉल या फिर दिस डॉल इज हर्स, दोनों में से कोई भी बोलेंगे ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है they have a big house, उनका एक बड़ा घर है। This is their house, ये उनका घर है। This house is theirs, ये उनका घर है, ठीक है। ये दोनों का मतलब सेम है। तो दिस हाउस इज देयर्स बोले या फिर दिस इज देयर हाउस, एक ही बात है, ठीक है। दे लगा था ना इसलिए देयर आया या फिर देयर्स आया, ठीक है। नेक्स्ट है यू हैव अ बॉल, तुम्हारे पास एक बॉल है। दिस इज योर बॉल, ये बॉल तुम्हारी है। दिस बॉल इज योर्स, ये बॉल तुम्हारी है। दोनों का मतलब सेम है, ठीक है। तो यू आया तो योर और योर्स आया, दे आया तो देयर और देयर्स आया, ठीक है। सारा है, सारा क्योंकि एक गर्ल है तो इसलिए हर और हर्स आया। मोहित एक बॉय है इसलिए हिज और हिज। यहाँ पर आप बोलोगे कि यहाँ पर तो हर्स है, योर्स है, देयर्स है, तो यहाँ पर क्यों ऐसे होता है? क्योंकि देखो एस लगा रहे हैं ना बाद में, माई के लिए सिर्फ माइन लगा रहे हैं, बाकी के लिए हर्स, योर्स, देयर्स। तो अब हिज के बाद ये तो नहीं लगा सकते ना दो एस, नहीं ना, तो इसीलिए यहाँ पर होता है हिज, तो इसी को ही ठीक बोल, इसी को ही बोलते हैं, ये हिज हो जाता है, ठीक है। और ये हिज, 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 ठीक है। आई हैव अ कार मतलब माई का हो जाता है माइन, ठीक है। आई लगा हुआ है इसलिए माई और माइन हुआ। मोहित क्योंकि बॉय है इसलिए हिज और हिज हुआ, ठीक है। आई होप आपने अच्छा किया होगा ये क्विज। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि क्या ये क्विजेस जो हैं आपके लिए हेल्पफुल साबित हो रहे हैं। हो रहे हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी। अगर आप चाहते हो कोई मैं और इम्प्रूवमेंट करूं अपने क्विजेस में तो वो भी बता देना, ठीक है। चलो, thanks for watching, please do like, share and subscribe.